तो आज एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं कि मीडियम पढ़ने का कौन सा हमें चूज करना चाहिए out of offline and online coaching. Offline का मतलब आप समझ रहे हैं Classroom coaching, और ऑनलाइन जो ई लर्निंग जो माध्यम से हम पढ़ाई करवाते हैं उनके बारे में कंपैरिजन करेंगे और ये देखेंगे कि इनकी अच्छाइयाँ क्या हैं, इनकी कमियाँ क्या हैं। ये चीज़ हम देखने वाले हैं कि दोनों में से कौन सा मोड बच्चे के लिए बेस्ट रहेगा। ठीक, तो सबसे पहले जो है इस प्रश्न का जो जवाब है इस पड़ाव पर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब आप जो है करियर में एक कौन सा कॉलेज आपके लिए है, कौन से कॉलेज में आप जाने वाले हैं, ये डिसाइड करने वाला फैक्टर आपका ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है। ठीक, आप कौन से आईआईटी में पहुंचेंगे या कौन से मेडिकल कॉलेज में पहुंचेंगे ये तय करने वाला है अगले आने वाले एक या दो साल जिसमें आप तैयारी करेंगे। तो इस प्रश्न का जवाब मैं देना चाह रहा हूँ और इसलिए हम मैं इसका जवाब अच्छे तरीके दे सकता हूँ, क्योंकि Kota में मैंने पंद्रह साल तक Classroom coaching करवाई है हज़ारों बच्चों को, और साथ में पिछले सात सालों से हम ई लर्निंग में भी बच्चों के साथ जुड़े हुए हैं। तो हमने पूरी तरीके से इसको एनालाइज किया हुआ है कि इन मीडियम, दोनों मीडियम की क्या अच्छाइयाँ हैं, क्या बुराइयाँ हैं। तो मैं सबसे पहले बात करता हूँ कि इन दोनों मीडियम में से कौन सा मीडियम बेटर है। तो अगर बात की जाए तो Classroom coaching यानी ऑफलाइन जो है वो बेटर मीडियम है सीखने का। ये कई सालों के, कई वर्षों के अनुभव के बाद मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपको इन दोनों में से चूज करना हो तो आप प्रेफरेंस दीजिए Classroom coaching यानी ऑफलाइन कोचिंग। ठीक, अब Classroom coaching को मैं क्यों बेटर बता रहा हूँ, उसका कारण क्या है? क्योंकि देखिए तैयारी एक या दो महीने की नहीं है, ये तैयारी बहुत लंबी तैयारी है। कम से कम दो साल आपको पूरा रिगरस तैयारी करनी पड़ती है, मोटिवेशन बनाए रखना होता है। तो अगर आप ऑनलाइन के थ्रू तैयारी कर रहे हैं तो मोटिवेशन बनाए रखना दो साल बहुत मुश्किल काम। Classroom coaching में क्या होता है कि आप टीचर के साथ सीधे जुड़े होते हैं, अपने दोस्तों के साथ एक ग्रुप के साथ आप क्लासरूम में जाते हैं, एक मोटिवेशन होता है रोज जाने का, उनसे मिलते हैं आप दोस्तों के साथ। क्लास में टीचर के साथ आप पर्सनली इंटरेक्ट होते हैं, तो जो क्लास का एनवायरनमेंट है वो बिल्कुल डिफरेंट होता है। तो क्लास के एनवायरनमेंट में जो है आप अच्छे तरीके से सीख पाते हैं। प्लस आप किसी टीचर से सीधे जुड़े हुए हैं तो कभी भी आप अपना रजिस्टर या कोई भी डीपीपी ले जाके उसके पास जाएंगे पर्सनली तो वो आपको डाउट बताएगा और वो चीज़ जो है आपको कनेक्टिविटी फील कराएगी। तो चूंकि हम पंद्रह सालों से Kota में Classroom coaching करवा रहे हैं और बड़े बड़े बैचेस में हमने पढ़ाया है, तो इसके फ़ायदे हमें अच्छे तरीके से पता है। तो मैं खुद भी ऑनलाइन से जुड़ा हुआ हूँ, ई लर्निंग कोर्सेज हमारे हैं, लेकिन मैं अगर एब्सोल्युटली आपको गाइड करूं तो मैं कहूँगा कि आप ऑफलाइन कोचिंग को प्रेफरेंस दीजिए।
इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो चूंकि मैंने बोला कि अगर एक दो महीने की तैयारी होती तो हम ऑनलाइन के थ्रू कर सकते थे, लेकिन चूंकि दो साल हमें कंटिन्यूसली तैयारी करनी है तो वो ऑफलाइन से ही संभव है। अब प्रश्न ये आता है कि बेटर हमने बोला कि ऑफलाइन है, तो फिर ऑनलाइन का कैसे हम यूज करें? तो जो आने वाले टाइम का फ्यूचर है वो है हाइब्रिड कोचिंग। हाइब्रिड कोचिंग का मतलब ये है कि combining benefit of both offline and online coaching, यानी इसमें आप किसी Classroom coaching में एडमिशन लेते हैं और साथ में आप ऑनलाइन सपोर्ट भी लेते हैं किसी कोचिंग का या उसी कोचिंग का, ठीक है। तो ये आने वाले टाइम का मोड है पढ़ने का, हाइब्रिड कोचिंग। अब इसमें जैसे मैंने कहा कि यार बेटर तो ऑफलाइन है, लेकिन ऑनलाइन के भी कुछ फायदे हैं। ऑनलाइन के क्या फायदे हैं? क्योंकि ऑनलाइन में जो है आप पहली चीज़ तो सेलेक्ट कर सकते हैं कि कौन से टीचर से मेरी कंपेटेबिलिटी, किससे मुझे ज़्यादा समझ में आता है, तो यहाँ टीचर चूज करने की जो है आपके पास सुविधा है। इसके अलावा आप इसको किसी भी समय देख सकते हैं, समय की बचत है इसमें, आपके पैसे की बचत है। अगर आप कंपैरिजन करें दोनों मीडियम में तो Online coaching जो है बहुत ही ज़्यादा जो है वो सस्ती है और होनी भी चाहिए। तो मैंने कहा कि यहाँ पे क्या होगा कि अगर आप ये कहें कि Online coaching जो है तो इसके भी कुछ फायदे हैं। तो अगर मैं कहूँ कि बेसिक लर्निंग अगर हमें करनी है तो ऑफलाइन मोड से हो सकती है, और अगर हमें एक्सीलेंस अचीव करना है तो उसके लिए हम Online coaching को भी जो है साथ में जोड़ सकते हैं। कोई टॉपिक आपको समझ में नहीं आया, किसी सब टॉपिक में आपको प्रॉब्लम है, तो आप ऑनलाइन की हेल्प से उसको इजीली क्लियर कर सकते हैं। तो ये मैंने बताया है कि कौन सा कोचिंग मीडियम जो है बेटर है, लेकिन हमें दोनों ही कोचिंग मीडियम को प्रेफरेंस देनी है, दोनों को कंबाइन करना है, क्योंकि आने वाला टाइम जो है बहुत कंपटीशन का है, हम थोड़ा सा भी कमी ना रखें हमारी तैयारी में। तो कंपटीशन का यही प्रिंसिपल होता है कि आप अपनी वीकनेस हटाते जाएं और स्ट्रेंथ अपनी बढ़ाते जाएं। नेक्स्ट जो है मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आपको यूट्यूब अवॉइड क्यों करना चाहिए। तो अभी क्या है, बहुत से बच्चों के दिमाग में मिसकंसेप्शन है कि यार यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो पड़े हुए हैं, बहुत सारी कोचिंग है, तो मैं यूट्यूब के सहारे भी तैयारी कर सकता हूँ। तो पहली बात तो आप दिमाग में बिठा लीजिए कि यूट्यूब जो है वो पढ़ने की जगह कतई नहीं है। जो एक सिस्टम होता है, जो ऑर्गेनाइज लर्निंग होती है, वो आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेगी। तो यूट्यूब जो है ज़्यादातर बच्चों के लिए डिस्ट्रैक्शन का कारण है, क्योंकि आप कोई वीडियो देख रहे हैं, साथ में कुछ और सजेशंस आ रहे हैं, आप उनकी तरफ डाइवर्ट हो गए। दूसरी बात, आप किसी एक टीचर को फॉलो कर रहे हैं, सजेशन में दूसरे टीचर भी दिखाई दे रहे हैं सेम सब्जेक्ट के, तो आप क्लिक कर लेते हैं, चलो यार इनसे भी पढ़ के देखता हूँ। तो इस तरह के जो एक्सपेरिमेंट है वो बच्चों का टाइम किल कर रहे हैं। हमें एक ही सब्जेक्ट के दस अच्छे टीचर यूट्यूब पर मिल जाएंगे, लेकिन हम दस को देखने में अपना समय बर्बाद ना करें।
तो इसलिए हमें यूट्यूब को जो है अवॉइड करना चाहिए लर्निंग के लिए। और यूट्यूब पर वैसे भी आपको फ्री डेमो वीडियोस मिलेंगे, तो जो स्ट्रक्चर्ड है, ऑर्गेनाइज तैयारी है, वो आपको नहीं मिलेगी वहाँ पर। अब मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर जो है यूट्यूब पर अगर आप जा रहे हैं, किसी भी तैयारी के तीन मुख्य चरण होते हैं। तीन मुख्य चरण कौन कौन से होते हैं? पहली चरण होता है थ्योरी, दूसरा होता है प्रॉब्लम सॉल्विंग और तीसरा होता है क्वेश्चन प्रैक्टिस यानी एग्जाम। यानी कि अगर आप बात करें थ्योरी की, तो थ्योरी हो सकता है कि आप इधर उधर से जुगाड़ करके थ्योरी सीख लें, लेकिन जब बात आएगी प्रॉब्लम सॉल्विंग की, डाउट आस्किंग की, तो वो आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जेई और NEET preparation में है प्रॉब्लम सॉल्विंग। अगर आप अच्छे तरीके से क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं, आपको जो है डाउट आस्किंग फैसिलिटी है, क्वेश्चन पूछ रहे हैं टीचर से, तो आपकी तैयारी कंप्लीट मानी जाएगी। तो जो हमारे तीन मुख्य चरण तैयारी के, उनमें से केवल एक चीज आपको यूट्यूब पे मिलेगी, वो थ्योरी, वो भी स्ट्रक्चर नहीं मिलेगी, पूरी नहीं मिलेगी, और बाकी दो चरण बिल्कुल नहीं मिलेंगे। एग्जाम नहीं मिलेगा आपको, आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं मिलेगा, ठीक है, आपको जो है डाउट आस्किंग फैसिलिटी नहीं मिलेगा। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि जो बच्चा सीरियसली तैयारी कर रहा है वो यूट्यूब पर डिपेंडेंट ना रहे। यूट्यूब पर वो देख सकता है कि यार मैं कौन से टीचर को फॉलो करूं या कौन सी कोचिंग को फॉलो करूं। एक बार वो डिसाइड कर लेता है तो उसके बाद यूट्यूब पर उसको आने की कोई ज़रूरत नहीं है रेगुलर बेसिस पे। तो जो पेरेंट हैं वो अपने बच्चों को यूट्यूब पे जाने से रोकें और उनको जो है किसी भी कोचिंग का एक जो प्लान है, सब्सक्रिप्शन है, वो लेकर दे, ताकि उसका समय बिल्कुल भी खराब ना हो। तो अगली चीज जो हम डिस्कस करने वाले हैं, नेक्स्ट है हमारा कि why should I prefer Kota's faculty for online coaching. अब जब आप हम Online coaching भी साथ में इंक्लूड कर रहे हैं हाइब्रिड कोचिंग में, तो हम ये क्यों प्रेफर करें, इस चीज़ को क्यों प्रेफरेंस दे रहे हैं कि मैं Kota वाली फैकल्टी से ही पढ़ूं, तो उसका कारण मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। Kota में जो फैकल्टीज हैं, जो इंस्टीट्यूट डेवलप हुए हैं, उन्होंने कई सालों में अपने कंटेंट को सुधारा है और टीचर्स ने कई सालों की क्लासरूम टीचिंग करवाई है। उसके बाद जो है वो लोग अपने कंटेंट को ब्रशअप कर पाए हैं, उसके बाद वो जो है वो अंडरस्टैंडिंग बच्चों में ला पाए हैं, लाने की कैपेबिलिटी डेवलप कर पाए हैं। तो अगर आप कहें कि आपने कई सालों तक अगर Kota में पढ़ाया हुआ है, ठीक है, बड़े बड़े बेचेस में पढ़ाया हुआ है, तो अपने आप आपका रिदम जो है पढ़ाने का बहुत अच्छा हो जाएगा। तो ऐसा होता है कि अगर मैं कहूँ कि आप अब जैसे फॉर द एग्जाम्पल Kota में इतने हजारों बच्चे आते हैं, इसीलिए आते हैं कि Kota की तैयारी बेस्ट है। तो अगर हमें Kota के फैकल्टीज मिल रहे हैं Online coaching में, तो हमें उन्हें प्रेफरेंस देनी ही चाहिए। अगर आप देखें Kota फैकल्टीज में बहुत सारे IITians हैं जिन्होंने जो है अच्छा करियर छोड़ के अपना और कोचिंग को चुना और कोचिंग में जो है कई सालों से वो पढ़ा रहे हैं कोचिंग्स पे।
तो हमें जो है अगर अवेलेबिलिटी है Kota की फैकल्टीज़ की, एक्सपीरियंस फैकल्टीज़ की, तो हमें उन्हीं को प्रेफरेंस देनी चाहिए। हम एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते। कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने Kota में नहीं पढ़ाया हुआ है, जिन्हों जिनका एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन यूट्यूब पर जो है उनकी पॉपुलैरिटी है, ठीक, वो है उनका अंदाज पढ़ाने का। लेकिन अंदाज के तरह से, अंदाज की वजह से सिलेक्शन नहीं हो सकता। आपको क्या करना पड़ेगा, आपको बेसिकली कंटेंट चाहिए ऑर्गेनाइज्ड वे में। मैं बार बार इस शब्द को बोलूंगा कि कंटेंट इन ऑर्गेनाइज्ड मैनर। तो वो चीज़ आपको Kota की फैकल्टी से मिलेगी, क्योंकि उन्हें पता है कि सिलेबस इस टाइम पे ख़त्म करना है, इतने लेक्चर लेने हैं, ठीक है, हर लेक्चर की डेप्थ इतनी जानी है, इसमें कौन कौन से स्टैंडर्ड एग्जाम्पल लेने हैं। तो एक्चुअली कई सालों के एक्सपीरियंस से ही चीज़ आती है। जब आप किसी चीज़ को पढ़ा रहे होते हैं और बच्चों से इंटरेक्ट करते हैं और बच्चा बोलता है सर मुझे समझ में नहीं आया, तो फिर आप एक मेथड डेवलप करते हैं कि इसका बढ़िया तरीका कौन सा होगा समझाने का, या इसमें मैं कौन सा एग्जाम्पल लूँ कि जिससे बच्चा अच्छे तरीके से समझ पाए। तो ये क्वालिटी जो है वो आपको मिलेगी। तो अगर हमें मिल रही है Kota फैकल्टीज़ का एक्सपीरियंस हमें मिल रहा है ऑनलाइन, तो हमें उसी को ऑप्ट करना चाहिए, ठीक है। तो इस पर मैं इस पॉइंट पे ये बता रहा हूँ आपको कि आपको प्रेफरेंस इस चीज़ को कंसिडर करना चाहिए। अब चूंकि न्यूक्लियॉन जो है एक Online coaching है, तो न्यूक्लियॉन आपके लिए कैसे हेल्पफुल हो सकता है और ये जेई और NEET एस्पिरेंट्स के लिए कैसे गुड चॉइस बन सकता है, ठीक। तो न्यूक्लियॉन हम 2015 से इससे जुड़े हुए हैं ई लर्निंग से, और हमने कंटेंट को एक बहुत ही अच्छे तरीके से बच्चों को देने की कोशिश की है, ठीक है। Kota में ही हमारी कोचिंग है और Kota से ही हमने क्लासरूम में रिकॉर्डेड इन वीडियोस को हम प्रोवाइड कराते रहे इतने सालों से, ठीक है। तो हमारे कोर्सेज अगर आप देखेंगे तो उनका सबसे इंपॉर्टेंट जो फीचर है वो है most organise content of Kota, ठीक। सबसे बड़ी बात जो है, Kota कंटेंट का मतलब है study material and lecture notes. तो जो Kota में लेक्चर नोट्स बनाए गए हैं या study मटेरियल बनाया गया है वो हम आपको ऑर्गेनाइज वे में दे रहे हैं। यानी कि वहाँ हमारा मकसद ये है कि क्वालिटी बिल्कुल भी जो है डाउन ना हो, क्योंकि करियर का सवाल है। बच्चा जो तैयारी कर रहा है ना, वो ये उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाली लाइफ के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर कोई एक्सपेरिमेंट ना किया जाए और जो सेट पैटर्न है Kota का, वही कंटेंट हम आपको अवेलेबल करा रहे हैं, ठीक। अगला जो पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट है कि हमारे पास एक्सपीरियंस पूल है IITian फैकल्टीज का, जिन्होंने Kota में पढ़ाया हुआ है। तो जैसा कि मैं इन पॉइंट पे बोल चुका हूँ कि अगर आपके पास अवेलेबिलिटी है Kota के एक्सपीरियंस फैकल्टी की और IITian फैकल्टी की, तो you should prefer it, you should choose it as a priority. Priority पे आप इस चीज़ को लेंगे तो डेफिनेटली आपको फायदा होने वाला है, ठीक है। तो एक्सपीरियंस टीम ऑफ IITian हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है।
अगला पॉइंट है कि हमारे जो कोर्सेज हैं उनमें सबसे पहला फीचर है आपके रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स, जो कि क्लासरूम में प्रिपेयर किए गए हैं बच्चों के साथ। तो वहाँ पर जो फीलिंग आपको आएगी वो यही आएगी जैसे आप क्लासरूम में पढ़ रहे हैं। तो क्लासरूम में पढ़ाने का एक टीचर का रिदम अलग होता है, एनर्जी अलग होती है, तो उसका आप जो है रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर में देख सकते हैं कि बच्चों के साथ जो रिकॉर्डिंग है उसमें आप कितना अच्छे तरीके से टीचर से कनेक्टिविटी कर सकते हैं। तो रिकॉर्डेड लेक्चर हमारा पहला फीचर है। दूसरा है कि अब हमने जो स्टडी मटेरियल दिया है Kota का, अगर बच्चा उसको सोल्व करेगा तो उसे प्रॉब्लम आने वाली है, ठीक है, कहीं ना कहीं किसी न किसी क्वेश्चन में उसे पूछना है डाउट, तो थ्योरी में भी डाउट आता है और क्वेश्चन सोल्व करते समय भी डाउट आते हैं। उसके लिए हम लाइव क्लासेस अरेंज कर रहे हैं जो कि डाउट और डिस्कशन दोनों पर्पस के लिए। यदि आपके थ्योरी में कोई डाउट है तो वो आप आके पूछ सकते हैं लाइव क्लास में टीचर के साथ इंटरेक्ट करते हुए। और अगर आपको स्टडी मटेरियल में किसी क्वेश्चन आपसे नहीं हुआ है तो आप सिर्फ क्वेश्चन नंबर बताएंगे और हम लोग उसको लाइव सोल्व करने वाले हैं, ठीक। तो आपको जो है ये दूसरा लाइव और रिकॉर्डेड लेक्चर दोनों का बेनिफिट आपको मिलने वाला है हमारे कोर्सेज के थ्रू। अगली चीज जो है वो है कि दोनों चीजों के बाद अब अगली चीज आती है टेस्ट। इवेल्युएशन के बहुत इवेल्युएशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इसी से बच्चे का रियल कॉन्फिडेंस डेवलप होता है। तो ऑनलाइन टेस्ट हम यहाँ पे करवा रहे हैं यूनिट वाइज, टॉपिक वाइज और कंप्लीट सिलेबस वाइज, तो ये आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है ऑनलाइन टेस्ट। अब अगली चीज में आता हूँ अफोर्डेबल प्लान्स पे। यहाँ पर जब हमने स्टार्टिंग किया था न्यूक्लियॉन का तो हमारा पर्पज ये था कि Kota में जो बच्चा आ रहा है वो लगभग छह लाख रुपए दो साल में खर्च कर रहा है और उसके बाद भी बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको एवरेज फैकल्टी मिल जाती है या अच्छे बैचेस नहीं मिलते हैं, तो वो उतने ज़्यादा अच्छे तरीके से तैयारी नहीं कर पाते। अगर अच्छे टीचर एक साथ सारे बच्चों को अवेलेबल हो सके तो उससे अच्छा कुछ नहीं है। तो हमारा जो जो मोटो था वो ये था कि हम अच्छे टीचर दें IITians और साथ में जो है ये अफोर्डेबल हो हर बंदे के लिए, यानी कि Kota आने के लिए रिसोर्स से जो है हर बच्चा नहीं प्रोवाइड अवेल कर सकता, इतना पैसा खर्च करना सबके बस की बात नहीं है। तो जो बच्चा अपने नॉर्मल होम टाउन में या छोटी सिटी में पढ़ रहा है उसके लिए प्लान अफोर्डेबल होना चाहिए। और ई लर्निंग का मकसद भी यही है कि आप कम कॉस्ट में बच्चे को जो है अच्छा क्वालिटी कंटेंट दे दो। तो अगर मैं कहूँ कि ई लर्निंग के जो प्लान्स हैं वो क्या होने चाहिए, वो अफोर्डेबल होने चाहिए, ताकि वहाँ पे, क्योंकि देखो मैं शुरू में बोल चुका हूँ कि Classroom coaching भी जरूरी है, तो कोई बच्चा ऐसा भी हो सकता है जो अपने लोकल शहर में कोचिंग ले ले कहीं और साथ में ई लर्निंग भी हाइब्रिड मॉडल की तरह यूज कर ले। तो दोनों मॉडल में अगर आप पैसा खर्च कर रहे हैं तो ई लर्निंग में आपको ये सारे प्लान कम रेट में मिलने चाहिए ताकि आप इसको भी अवेल कर पाएँ ईजीली। तो हमने कोशिश की है कि ये हर बच्चे के लिए अफोर्डेबल हो और उसको ऐसा कभी भी नहीं लगेगा कि ये महंगा प्लान है या कम क्वालिटी दी जा रही है, ठीक है। तो ये हमारा जो है शुरू से ही मकसद था, शुरू से मोटो था।
तो जो चीज़ें मैंने बताई है इसके लिए आप हमारी न्यूक्लियॉन की Kota की ऐप गूगल प्ले स्टोर या आईओएस से जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पे फ्री डेमो वीडियोस भी हैं जिनसे आप देख लें, डिसाइड कर लें कि मुझे अच्छा पढ़ाया गया है नहीं पढ़ाया गया है। वहाँ पे हर लेक्चर के साथ आपको कंटेंट लिखा हुआ मिलेगा, तो आपको पता चल जाएगा कि मुझे जो है ये सब टॉपिक पढ़ना है। अगर बाई चांस आपको किसी पर्टिकुलर सब टॉपिक की तलाश है तो वो आपको इजीली ढूँढने में मदद होगी, ठीक है। तो इसके बाद अगर हमारे बारे में आपको ज़्यादा जानना है तो हमारी वेबसाइट पर आप विजिट कर सकते हैं जो कि है Nucleon I I T J Kota dot com, ठीक।